नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? सीबीआई कुत्ता कहीं का, ईडी कुत्ता कहीं का, महाराष्ट्र के पीछे पड़ा है। महाराष्ट्र के पीछे पड़ने वाले चाहे वो कोई भी एजेंसी हो, यह अलग बात है आज सीबीआई और ईडी को ही कुत्ता बोला जा रहा है, कल के डेट में माननीय हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को भी बोला जाएगा। दोस्तों ये मेरा कहना नहीं है, ये है हमारे माननीय SanjayRaut जी। SanjayRaut जी का कहना है, आज एक कार्टून, एक कार्टून जो याद होगा, एक कार्टून के लिए जो दिन दहाड़े एक तरफ नेवी आर्मी ऑफिसर को मारा पीटा जाता है, वहीं पे हमारे SanjayRaut जी एक ट्वीट डालते हैं, ट्वीट पोस्ट करते हैं और उसमें एक कुत्ता जहां पे लिखा है सीबीआई, एक कुत्ता आगे दौड़ रहा है जिसमें लिखा है, अ, ईडी और आगे लिखा है महाराष्ट्र। इसको आप किस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे SanjayRaut जी? आप इसके बारे में कोई जवाब देंगे कि आपकी इतनी हिम्मत कैसे हो जाती है कि आप इस तरीके की एजेंसी को कुत्ता जैसे शब्द का इस्तेमाल करते हैं? और गौरतलब है कि कल ही बीते 24 घंटे नहीं हुए हैं कि माननीय बॉम्बे हाई कोर्ट ने आपको इस बात के लिए कड़ी डांट लगाई है, फटकार लगाई है और बोला है कि अपने शब्द पे, अपने जबान पे लिहाज करें, बोलने पे कंट्रोल करें कि आप कुछ भी बोल जाते हैं। आपने एक बार भी सोचा है मोर देन 3000 स्टाफ है सीबीआई में और वो जिस तरीके का काम करते हैं, एक उच्च पोस्ट पे बैठे हुए हैं और जो एजुकेशन कंप्लीट करके उस पोस्ट पे जाते हैं, उस एजुकेशन तक पहुंचना भी आपके लिए आपके सपने तक कभी संभव नहीं है। आप उस सपनों में भी, अपने सपनों में भी वहां तक नहीं पहुंच सकते हैं। क्या क्या ऑफिसर है, IRS officers, even more than that, और आपकी हिम्मत इतनी हो जाती है और इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन वहीं पे अगर बिना नाम लिए, यहाँ पे कोई स्पेसिफिक नाम नहीं लिया गया आज तक, आज तक किसी ने भी ये नहीं कहा कि बेबी पेंगुइन कौन है, वहीं पे आप अनुमान लगा लेते हैं कि हमने अपने माननीय मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी, जिसके बलबूते पे आप इतना सब कुछ करते हैं, उनके कहने पर और उनके पुत्र को आपने बेबी पेंगुइन बना दिया। और बेबी पेंगुइन जैसे शब्द के लिए आप एफआईआर पे एफआईआर कर देते हैं। इतना ही नहीं, आप उच्च कोर्ट के जो कोर्ट है, हमारे जो न्यायालय है, न्यायाधीश है, संविधान है, सबसे ऊपर जाके खेलते हैं। और वहीं पे हमारे जो गवर्नर हैं, आपकी महाराष्ट्र की गवर्नर किशोरी पेडनेकर जी, एक औरत को 2 टके की बोलते हैं। कंगना रनौत आपको 2 टके की नाचने वाली औरत लगती है और उसमें आप हामी भरते हैं क्योंकि आप बोलने में बहुत फूहर हैं, आप एक बहुत ही बरबोले नेता हैं। तो आप क्या सीबीआई को कुत्ता बोल देंगे, ईडी को कुत्ता बोल देंगे? आपको क्या लगता है अगर आज के टाइम में मैं आप SanjayRaut जी इस्तेमाल कर रही हूं, वहीं पे मैं आपकी जगह तू बोलती हूं और SanjayRaut जी की जगह SanjayRaut बोलती हूं, और वो भी नहीं बोलती हूं और बोलती हूं तू राउत सुन मेरी बात, इधर आ, तो क्या करोगे आप मेरे साथ? मुझे मारोगे, पीटोगे, मुझे जेल में डाल दोगे। और हम इस बात के लिए माफी मांगेंगे क्योंकि हम आपसे डर गए। क्यों? क्योंकि सत्ता में आप बैठे हैं, सरकार आपकी है। लेकिन माफी चाहूंगी, हम भारत के आम जनता है, हम हिंदुस्तान है। अगर हमें कुछ गलत लगेगा तो हम वहां आवाज उठाएंगे और हम आपकी इज्जत करते हैं क्योंकि आप हमसे उम्र में भी बड़े हैं, लेकिन आप जो हरकत करते हो, जिस तरीके के शब्दों का आपने इस्तेमाल किया है, वो बहुत ही गलत है, निंदनीय है। और इस बात के लिए मैं अपने उच्च न्यायाधीश से और आगे हमारे ऊपर जितने भी संविधान हैं, मैं उनसे आज एक निवेदन करना चाहूंगी कि क्या इसके लिए कोई एक्शन नहीं लेनी चाहिए? हमारे उद्धव जी, उद्धव ठाकरे सर, क्या इसके लिए कोई एक्शन नहीं लेंगे आप? अगर आज यही चीज को शिवसेना और नीचे कुत्ता लिख दिया जाता, महाराष्ट्र सरकार और नीचे कुत्ता लिखा जाता और आगे आगे किसी का चिन्ह लगा देते हम, आपके महाराष्ट्र का चिन्ह लगा देते हम, तो ऐसा ट्वीट करने वालों के साथ आप क्या अंजाम करते उद्धव जी? क्या आप हमें जवाब देंगे इसका? SanjayRaut जी, आपको जहां पे भारत की एक एक जनता, हर कोई आपसे जहां इस्तीफा मांग रहा है, ये चाहता है कि आप त्याग पत्र दें, क्योंकि नहीं आपको बोलने का ढंग है, नहीं सोचने का ढंग है, लेकिन आप जैसा करते हैं उसमें आपको लगता है कि आप बहुत अच्छा कर रहे हैं और आपका ये किया हुआ स्टेप बहुत ही गलत है। तब तो मैं कहूंगी आप उनसे भी ज्यादा, आपको याद होगा बीते कुछ टाइम पहले अभी जब सुप्रीम कोर्ट ने अर्नब गोस्वामी को जमानत दिया था, तो पीछे कुछ ऐसा भी एक शब्द आया था जिससे हम सभी को बहुत आपत्ति हुई थी और सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर, कोर्ट ने इसके ऊपर एक आरोप को एक्सेप्ट किया था, जब बोला गया था कि सुप्रीम कोर्ट को गेरुआ रंग से रंग देना चाहिए, भगवा रंग से रंग देना चाहिए। इतना नहीं, सुप्रीम कोर्ट को जोकर बोला गया था। तो जहां सुप्रीम कोर्ट के जोकर बोलने पर इतनी बड़ी आपत्ति जताई गई, वहीं पर माननीय ED, CBI जो इस तरीके की जांच कर रही है, जो एक भारत की एक सर्वोच्च एजेंसी मानी जाती है, और उसमें जो पढ़ लिख के जो स्टाफ गए हैं उनको इस तरीके से गाली दी जा रही है, खुलेआम गाली दी जा रही है और उसमें बहुत लोग रीट्वीट कर रहे हैं, लेकिन हमारे उद्धव जी अभी भी शांत हैं, चुप बैठे हैं। क्यों? मुझे इस पे आपत्ति है। SanjayRaut जी, क्या मुझे आपके ऊपर एफआईआर कर देनी चाहिए इस चीज के लिए? क्योंकि आप तो बहुत जल्दी एफआईआर कर देते हैं। आप तो बस इसलिए एफआईआर कर देते हैं क्योंकि आपके नजर में अभिव्यक्ति की आजादी नहीं है। आपके लिए पत्रकारों को भी एक लिमिट होनी चाहिए, एक दायरा होना चाहिए। एक जो पत्रकार है उससे भी आपसे सवाल पूछने के लिए पहले सौ बार सोचना चाहिए। आप दिन दहाड़े एक औरत का ऑफिस तोड़ दो, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। आप दिन दहाड़े एक औरत को गाली दो, उससे कोई दिक्कत नहीं है। दिन दहाड़े आप कोर्ट की बेइज्जती करो, उससे कोई दिक्कत नहीं है। इतना ही नहीं, पूरा सरकार दिन दहाड़े घोटाले पे घोटाले करते जाए, उससे कोई परेशानी नहीं है। और आप एक विधवा को लेकर इस्तेमाल करो, एक इंसान के लिए एक पत्ता फेंको, उससे कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है।
जमीन का वाद विवाद और इस तरीके की चीजों को आप बोलते हो जोड़ा ना जाए। और जहां आप 25 साल के लिए महाराष्ट्र की जनता को धमकाओ कि आप बीजेपी को वोट देकर दिखा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप सर्वोच्च न्यायालय को, सर्वोच्च जो भारत की एजेंसी है उसको गाली दो, उससे कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। आखिर क्यों सहे हम आपकी, आखिर कब तक सहे हम आपकी SanjayRaut जी? और मुझे माफ कीजिएगा, आपको जी बोलते हुए आज थोड़ी सी शर्म आ रही है, क्योंकि आप डिजर्व नहीं करते हैं जी को, क्योंकि आपने आज जो हरकत की है, अभी तक आपने जो किया था उससे भी कहीं ऊपर है। आपको इतनी, इतना बुरा क्यों लग रहा है? आज आपने कुत्ते जैसे शब्द को ईडी और एनसीबी के लिए इस्तेमाल किया, क्यों? क्योंकि ये ईडी और एनसीबी आज शिवसेना के एमएलए के घर तक पहुंच गई। क्यों? क्योंकि रंगे हाथ 10-10 ठिकाने पर घोटाले का पता चल जाता है, इसलिए। या एनसीबी को जब आज खुले आम मारा पीटा गया, दिन दहाड़े उन पे जब हमला कराया गया, तो भी एनसीबी शांत नहीं बैठी, एनसीबी अपनी कार्रवाई में जुटी रही, इसलिए बुरा लग रहा है। या एनसीबी और ईडी के कार्रवाई पे जो चीजें खुल के सामने आ रही है, वहां पे high court, Bombay high court ने जो एक्शन लिया, तो मैं माफी चाहूंगी आपको, आप क्या मिस नहीं कर रहे हैं कुछ चीजें? कुछ चीजें तो बॉम्बे हाई कोर्ट की तरफ से भी कंगना रनौत की तरफ फेवर में आया है, कुछ चीजें तो माननीय सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी अर्नब गोस्वामी जी के फेवर में आया है। तो क्या अगला पोस्ट आप इस तरीके का सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के लिए लिखने वाले हैं? फिर उस वक्त किस जानवर का इस्तेमाल करेंगे? कुत्ते का इस्तेमाल करेंगे, कोई और जानवर का इस्तेमाल करेंगे? हमें बता दीजिए, हम पहले से अलर्ट हो जाते हैं, क्योंकि आप जिस दायरे को, जिस सीमा को पार कर रहे हैं, उससे तो अनुमान लगाया जा रहा है कि जिस तरह बीएमसी का इस्तेमाल करके आप लोगों ने, अ, कंगना रनौत का ऑफिस तोड़ दिया, अब पता नहीं किसका इस्तेमाल करके बॉम्बे हाई कोर्ट पे भी अटैक कर दिया जाए, क्योंकि दिन पर दिन ये चीजें हमें देखने को मिल रही है। क्योंकि पहले एक आम नागरिक, आम नागरिक ने के सामने जब आप हरकत कर रहे थे तो आपने भूल गए कि आपके ऊपर कोई संविधान है। अब संविधान हस्तक्षेप कर रही है तो उसके लिए क्या करेंगे आप? आपने दिखा दिया कि आप क्या कर सकते हैं, लेकिन आपकी इस ओछी हरकत, आपकी जो सोच है वो दर्शाती है कि आपकी सोच कितनी छोटी है, आप कितने छोटे हैं। और आपसे मैं हाथ जोड़ के निवेदन करूंगी कि अपनी पूरी सोच विचार से कृपया करके त्याग पत्र दे दें, क्योंकि आप अभी तक अपनी बेइज्जती जो कराते आ रहे हो इतना शायद आपके लिए काफी होगा, क्योंकि आपने अपना नाम इतिहास में दर्ज करा दिया। तो कृपया करके आप अपनी सीट को छोड़ें और त्याग पत्र दें, इससे पहले कि महाराष्ट्र की जनता और भारत की जनता अपना चप्पल उतार के आपको दौड़ाना शुरू करे। क्योंकि माफी चाहूंगी, आपने अगेन एक बार फिर से हमारे भारत के संविधान का, हमारे भारत के न्याय का मजाक उड़ाया है, उल्लंघन किया है, तो इसके लिए आपके लिए एक्शन भी लिया जा सकता है। तो कृपया करके आप अपने शब्दों पे बोलने से पहले, लिखने से पहले, ट्वीट करने से पहले हजार बार सोचें। आप अगर किसी डेजिग्नेशन पे बैठ गए हैं, किसी पोस्ट पे बैठ गए हैं, अगर आपका सत्ता है, आपका सरकार है, इसका मतलब ये नहीं कि आपकी मनमानी इस हद तक बढ़ेगी कि आप पब्लिक प्लेटफॉर्म पे इस तरीके के शब्द और इस तरीके की चीजों का इस्तेमाल करेंगे।
हम भारत की जनता ये चीजें बर्दाश्त नहीं करेंगे, क्योंकि आज आपने जो हरकत की है ये वाकई में बहुत निंदनीय है। दोस्तों, इस पर आपका क्या विचार है, आप प्लीज मुझे बताइएगा, मैं आपके कमेंट का वेट करूंगी। जय हिंद, वंदे मातरम।